हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं Rahul आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे साइंस एंड commerce क्लासेज में। फ्रेंड्स, लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट की थी Partnership, जिसके अंदर हमने जाना था कि Partnership क्या होती है और फिर हमने जाना था कि उसके क्या-क्या फीचर्स होते हैं। इन चीज़ों को यदि आपने यदि आपने लास्ट लेक्चर को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, तो आप वहाँ पे जाकर क्या कर सकते हो, उस लेक्चर को देख सकते हो। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Partnership Deed के बारे में और हम जानेंगे कि Partnership Deed क्या होती है, उसके अंदर कौन-कौन से कंटेंट्स लिखे जाते हैं और उसका क्या इम्पोर्टेंस है। इन तीनों चीज़ों के बारे में हम क्या करेंगे, आज के लेक्चर में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिससे कि नेक्स्ट जो भी वीडियोज अपलोड होंगी वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि Partnership Deed होती क्या है। फ्रेंड्स, Partnership Deed है वो एक प्रकार से क्या है, agreement है, जो कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था। Partnership Deed क्या है, एक agreement है और वो agreement भी किन के बीच में होना चाहिए, जो partners बिजनेस के अंदर हैं उनके बीच में क्या होना चाहिए, वो agreement होना चाहिए। तो मतलब जो बिजनेस के अंदर जो पार्टनर है उनके बीच में जो agreement होता है वही क्या कहलाता है फ्रेंड्स, Partnership Deed कहलाती है। अब बात आती है कि इसकी ओरल में होगी कि रिटन में। तो फ्रेंड्स, Partnership Deed है वो ओरल में भी हो सकती है और ये क्या हो सकती है, ओरल में भी हो सकती है और रिटन में भी हो सकती है। अब आप कहोगे सर ओरल में होगी तो उसका क्या प्रूफ होगा, तो फ्रेंड्स उसका कुछ प्रूफ नहीं होता, उसको केवल बोलकर क्या कर लिया जाता है, Partnership Deed मान लिया जाता है। उसके अंदर पहले क्या कर ली जाती है, जो शर्तें जो कंडीशंस हैं वो पहले ही डिसाइड कर ली जाती है आपस में बोलकर। उसके अं-, इस केस में क्या नहीं किया जाता, लिखा नहीं जाता। और रिटर्न के केस में क्या किया जाता है, जितनी भी टर्म एंड कंडीशंस होती है जिन जो कि बिजनेस के दौरान होने वाली है उनको क्या कर लिया जाता है, एक पेज पर लिख लिया जाता है, उन पे सभी के सिग्नेचर करवा लिए जाते हैं, वही क्या कहलाता है, agreement, और वही क्या हो जाएगा, Partnership Deed हो जाएगी। अब हम बात करते हैं इसके अंदर लिखे क्या जा-, जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर उन सभी टर्म एंड कंडीशंस को लिखा जाता है, टर्म एंड कंडीशन।
उन सभी टर्म एंड कंडीशंस को लिखा जाता है जो बिजनेस को चलाने के दौरान की जाती है। अब आप ये कहोगे फ्रेंड्स कि बिजनेस के दौरान कौन-कौन सी चीज़ें चलाई जाएगी, कौन-कौन सी चीज़ें उनकर उसके अंदर लिखी जाएगी, सर हमें ये बता दीजिए। तो फ्रेंड्स जैसे सपोज करो आपको क्या हुआ, बिजनेस के अंदर प्रॉफिट हुआ, ठीक है, हाँ जी सर ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ कि आपने कुछ डिसाइड नहीं किया तो आप उस प्रॉफिट को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे? अपने बीच जितने भी partners हैं उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। हाँ जी सर करना पड़ेगा। तो किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट करोगे ये तो हमें पता ही नहीं है किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। यदि हमने इसको पहले ही डिसाइड कर लिया होता कि यदि कोई भी प्रॉफिट बिजनेस के अंदर होगा उसको हम इक्वल इक्वल जो भी रेशियो यदि हो, ज़्यादा कम जो भी हो, तो वो पहले ही यदि डिसाइड कर लेते तो उस रेशियो में क्या कर लिया जाता, इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता। लेकिन पहले क्या नहीं किया, इसको कुछ डिसाइड नहीं किया, तो इस वजह से ये क्या आएगी, एक परेशानी महसूस करनी पड़ेगी, लड़ाई भी हो सकती है इसके चक्कर में इनके बीच में। तो इससे बचने के लिए क्या किया जाता है, agreement तैयार कर लिया जाता है, पहले ही उन चीज़ों को डिसाइड कर लिया जाता है कि भाई इतना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा। तो इस प्रकार से इसको क्या कहते हैं, Partnership Deed कहते हैं। अब यदि अपन इसको नॉर्मल वर्ड में देखें, इसकी डेफिनेशन देखें तो नॉर्मल वर्ड में क्या होगी वो भी देख लेते हैं। Partnership Deed एक क्या है, agreement है, किनके बीच में, बिटवीन द partner, partners के बीच में एक क्या एक agreement है। और उस agreement में क्या लिखा जाएगा, टर्म एंड कंडीशंस। जितनी भी टर्म एंड कंडीशंस है, कौन सी, carry out the business, business को चलाने के दौरान जो भी गतिविधियां की जाएगी, जो भी टर्म्स की जाएगी, कंडीशंस होगी, उन सभी टर्म एंड कंडीशंस को क्या किया जाएगा, इस agreement में लिखा जाएगा। अब बात आती है क्यों लिखा जाता है, तो ये लिखा जाता है future disputes between the partners, मतलब फ्यूचर के अंदर यदि कोई भी डिस्प्यूट मतलब कोई भी परेशानी से बचने के लिए क्या किया जाता है, इसको बनाया जाता है। तो इस प्रकार से हमारी Partnership Deed की डेफिनेशन यदि जाने तो ये क्या हो गई, ये एक agreement होता है, वो भी किनके बीच में, partners के बीच में। और ये क्यों किया जाता है, उन सभी टर्म एंड कंडीशंस को लिखने के लिए किया जाता है जो बिजनेस के दौरान होने वाली है। और क्यों लिखा जाता है, फ्यूचर डिस्प्यूट से बचने के लिए, मतलब जो फ्यूचर के अंदर जो भी परेशानियां महसूस होने वाली हैं उनसे बचने के लिए क्या किया जाता है, इसको बनाया जाता है। तो यही क्या कहलाती है, हमारी Partnership Deed कहलाती है।
फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की और वो है कंटेंट्स। अब बात करते हैं कि जो Partnership Deed होती है उसके अंदर कौन-कौन से कंटेंट्स हैं वो इसके अंदर डिस्क्लोज किए जाते हैं, वो अब हम एक एक कर कर जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नेचर ऑफ फर्म की। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा बिजनेस है, जो हमारी फर्म है, उसका नाम क्या है। जब तक हमें नाम ही नहीं पता, उसका जो नाम है उसको सबसे पहले उसी को तो क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोज करना पड़ेगा। क्योंकि यदि कोई उस डीड को देखेगा, यदि उसके अंदर उस फर्म का नाम ही नहीं है तो कैसे पता चलेगा कि उसकी ही वो डीड है। तो इसलिए सबसे पहले क्या लिखा जाता है, name of the firm. Next point, next point है नेचर ऑफ द बिजनेस। फिर हमें ये पता होना चाहिए कि जो बिजनेस है हमारा वो किस प्रकार के नेचर का है, जैसे मैन्युफैक्चरिंग है या गुड्स बेचने का है, तो किस प्रकार का आपका बिजनेस है, तो उसका जो नेचर है वो भी आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोज करना पड़ेगा। थर्ड पॉइंट है name of the partners. Business हमने स्टार्ट कर लिया, तीन चार व्यक्तियों ने मिलकर कर लिया। अब हमें उन सभी के जो नाम से वो भी क्या करने पड़ेंगे, उसके अंदर डिस्क्लोज करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि हमें यदि हमारी Partnership Deed को यदि कोई देखता है तो उसके अंदर पता तो होना चाहिए कि कौन-कौन पार्टनर है इसके अंदर। यदि हम उसके अंदर डिस्क्लोज ही नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा किसी को कि इसके अंदर इतने पार्टनर हैं। तो इसलिए नेम ऑफ द पार्टनर भी लिखना पड़ेगा। फिर बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। फोर्थ पॉइंट में प्लेस ऑफ द बिजनेस, कि जो हमारा बिजनेस है वो कौन से स्थान पर स्थित है, तो उसका स्थान है कहाँ पर, उसका रज-, जो ऑफिस है वो रजिस्ट्रेशन जो ऑफिस है वो कहाँ पर है उसका, वो भी हमें क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा capital contribution by the partner. जो partners के द्वारा जो कंट्रीब्यूट किया गया है बिजनेस के अंदर, क्या कैपिटल, कैपिटल जो बिजनेस के अंदर पार्टनर के द्वारा जो लगाया गया है ना, उनको भी हमें लिखना पड़ेगा। जैसे दस दस हज़ार रुपये उन्होंने यदि लगाए हैं तो उन दस दस हज़ार रुपये को हमें क्या करना पड़ेगा, उसके अंदर डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि किस पार्टनर ने कितनी अमाउंट इन्वेस्ट की है। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा profit sharing ratio between the partner. जब हमने बिजनेस ही स्टार्ट कर लिया तो सीधी सीधी सी बात है, प्रॉफिट या लॉस तो अवश्य होगा। तो यदि वो होगा तो उसको किस रेशियो में बांटा जाएगा, किस रेशियो में बांटा जाएगा, वो भी यदि हम क्या कर लें, पहले से डिसाइड कर लें तो आगे कोई भी डिस्प्यूट नहीं होगा partners के बीच में। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा any loans from partners with interest rate.
अब ये क्या है, अब ये देखो, अब मैंने आपको बताया कि इसने हर पार्टनर ने क्या कर दिया, दस दस हज़ार रुपये क्या कर दिया अपने कैपिटल के बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट कर दिया। अब जो सी जो पार्टनर था, सपोज करो सी जो पार्टनर था वो अपनी कैपिटल तो दे चुका, अब साथ में उसने एक्स्ट्रा दस हज़ार रुपये और क्या दिए, बिजनेस को दिए, कैपिटल के रूप में नहीं, किसके रूप में, लोन के रूप में। तो ये दो जो एक्स्ट्रा उसने जो पैसे दिए ना बिजनेस को, वो क्या कहलाएगा, लोन कहलाएगा। मतलब बिजनेस को उसने क्या दिया, एक प्रकार से लोन दिया है। तो लोन दिया है तो इसको क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा सी को, और इंटरेस्ट देना पड़ेगा तो बात यहाँ पर ये आती है कि कितने परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ऐसे फ्री में तो कोई लोन देने वाला नहीं है, कुछ ना कुछ तो अवश्य लेगा। तो कितना परसेंट इंटरेस्ट लिया जाएगा, दिया जाएगा उसको, वो यदि पहले से ही डिसाइड कर लिया जाए, उसके अंदर डिस्क्लोज कर दिया जाए, तो आगे कोई भी डिस्प्यूट नहीं होगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा drawing allowed to partners with interest rate. अब बात यहाँ पर ये आती है फ्रेंड्स कि आप कहोगे कि सर सर ये ड्राइंग क्या होती है, वो लिखने वाली हम जो कॉपियों में जो ड्राइंग करते हैं क्या वो ड्राइंग होती है? तो फ्रेंड्स वो ड्राइंग नहीं होती है। ये ड्राइंग कौन सी होती है वो देखते हैं। जैसे ये सपोज करो बिजनेस है, ठीक है, इसमें आपने क्या कर दिया, बिजनेस में पैसे लगा दिए सभी ने, सभी partners ने अपनी अपनी जो कैपिटल्स थी वो लगा दी। अब पार्टनर थे ए, बी और सी, ठीक है। अब इस सी व्यक्ति ने क्या किया, बिजनेस से इसको क्या हो गया, पैसे की आवश्यकता होगी, और इसने बिजनेस से क्या कर लिया, दस हज़ार रुपये निकलवा लिए, दस हज़ार रुपये निकलवा लिए। तो ये जो दस हज़ार रुपये इसने बिजनेस से निकलवाए हैं अपने यूज के लिए, वही क्या कहलाती है फ्रेंड्स, ड्राइंग कहलाती है। समझ गए? मतलब जो बिजनेस से उसने अपने यूज के लिए जो पैसे निकाले हैं ना, वो क्या कहलाएगी, ड्राइंग कहलाएगी। तो ये कितनी निकाल सकता है, जो partners है वो कितनी अमाउंट तक बिजनेस से पैसे निकाल सकता है, वो भी हमें क्या कर ली, कर लेनी चाहिए, पहले ही डिसाइड कर लेनी चाहिए। और ये भी डिसाइड कर लेना चाहिए कि इस पे इंटरेस्ट कितना लिया जाएगा। तो वो यदि बातें पहले ही डिसाइड कर ली जाती है तो आगे कोई भी डिस्प्यूट पैदा नहीं होगा। तो इसलिए हमारा ये पॉइंट क्या कहता है, drawing allowed to partners with interest rates क्या होती है वो पहले ही डिसाइड कर लेनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा any amount of salary and commission to the partner. मतलब जैसे सपोज करो ये तीन पार्टनर हैं ए, बी और सी, ठीक है। अब इनकी जो सैलरी, जैसे सपोज करो सी क्या नहीं करता, बिजनेस के अंदर वर्क नहीं करता, इस ये वर्क नहीं करता, ये कहीं और पर रहता है, ये क्या कर देता है, केवल इन्वेस्ट कर देता है, अपनी अमाउंट जितनी कैपिटल होती है वो दे देता है। अब मुझे ये बताओ कि इन्होंने ए और बी ने क्या किया है, उस बिजनेस को संभाला है, और संभाला है तो सीधी सी बात है वर्क भी ज़्यादा किया है। अब यदि ये बिजनेस के दौरान कहते हैं कि भाई हमने तो क्या किया, वर्क ज़्यादा किया है, तो हमें क्या मिलनी चाहिए, एक्स्ट्रा सैलरी मिलनी चाहिए, तो इनका कहना भी क्या है, सही है। लेकिन यदि इस चीज़ को पहले ही यदि डिसाइड कर लिया जाता कि हम बिजनेस को संभाल रहे हैं तो हमें क्या मिलनी चाहिए, एक्स्ट्रा कुछ मिलना चाहिए, सैलरी वगैरह, ठीक है। तो यदि ये पहले ही डिसाइड कर लेते उस टाइम पे तो कोई भी आगे क्या नहीं होता, डिस्प्यूट नहीं होता। लेकिन अब यदि ये बिजनेस के दौरान ऐसा करेंगे तो ये क्या सी मान जाएगा, कुछ ना कुछ ज़रूरी थोड़ी है मान ही जाए, वो ना भी माने कि वो कह दे कि नहीं हमने तो कैपिटल तो बराबर बराबर लगाई है, आप यदि वर्क ज़्यादा कर रहे हो तो मेरी क्या, मैंने तो आपको पहले ही बोला था। तो यदि इसने इसको मानने से इनकार कर दिया तो इनके बीच में क्या उत्पन्न हो सकता है, डिस्प्यूट उत्पन्न हो सकता है, समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। तो इससे बचने के लिए क्या किया जाता है, पहले ही डिसाइड कर लिया जाता है कि कौन से पार्टनर को कितनी सैलरी एंड कमीशन मिलेगा। तो यदि ये पहले ही डिसाइड कर लिया जाता है तो आगे क्या नहीं होगी, कोई भी डिस्प्यूट नहीं होगी, कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं होगी। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और वो नेक्स्ट पॉइंट है ड्यूटीज़, पावर एंड ऑब्लिगेशंस। मतलब जो भी पार्टनर के जो भी दायित्व हैं, ड्यूटीज़ हैं, अधिकार है, पावर है, वो यदि सबसे पहले ही यदि डिसाइड कर लिया जाए कि इस पार्टनर के ये ड्यूटीज़ होगी, इस पार्टनर की ये पा-, पावर्स होंगी, तो उससे क्या होगा कि आगे जब भी बिजनेस के अंदर कार्य किया जाएगा तो उसके अनुसार क्या किया जाएगा, वो कार्य किया जाएगा और कोई भी डिस्प्यूट उत्पन्न नहीं होगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स और भी क्या हो सकती है, इसके कंटेंट्स हो सकते हैं। अभी तो मैंने केवल आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने के लिए 10 ही क्या बताए हैं, कंटेंट्स बताए हैं, बाकी और भी कंटेंट्स हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके इम्पोर्टेंस की। जो Partnership Deed जो हमारी है उसकी क्या-क्या इम्पोर्टेंस होती हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, और फर्स्ट पॉइंट कहता है कि avoid disputes between the partner. इससे हमें क्या प्रॉफिट होता है, इससे हमें ये होता है कि जो फ्यूचर में जो डिस्प्यूट उत्पन्न होती वो अब क्या नहीं होगी, पार्टनर के बीच में उत्पन्न नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हमने क्या कर लिया, इसकी सहायता से पहले ही सभी चीज़ों को डिसाइड कर लिया कि शेयरिंग प्रॉफिट रेशियो क्या होगा, कैपिटल पे इंटरेस्ट कितनी मिलेगी, ड्राइंग पे इंटरेस्ट कितनी होगी, तो वो सभी चीज़ें हमने क्या कर लिया है, पहले ही डिसाइड कर लिया है।
Partnership deed में शो कर दी गई है। तो अब कोई भी क्या नहीं होगा, डिस्प्यूट्स उत्पन्न नहीं होगा। किन के बीच में? partners के बीच में। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है avoid confusion for profit and loss. जब बिजनेस के अंदर प्रॉफिट या लॉस होगा तो उस टाइम पे क्या नहीं होगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि हमें किस रेशियो में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। क्यों? क्योंकि हमने तो क्या कर लिया, पहले ही उस चीज़ को डिसाइड कर लिया कि इतने रेशियो में इनको क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। और ये यदि हमने पहले ही डिसाइड कर लिया, Partnership Deed में इसको यदि हम डिस्क्लोज कर दिया, तो हमें क्या नहीं होगी, आगे कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी, हम उसके अनुसार क्या कर लेंगे, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा clarity of duties and responsibility. जो भी partners हैं बिजनेस के अंदर, तो उनकी जो ड्यूटीज़ हैं, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, वो भी क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। सभी partners को अपनी अपनी ड्यूटीज़ का पता चल जाएगा और वो उसके अनुसार कार्य करने लग जाएंगे। तो ये भी क्या होगा, एक हमें बेनिफिट होगा। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, और नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि क्लियरिटी ऑफ सैलरीज कमीशंस, मतलब जो partners के जो सैलरीज होती थी, जो कमीशंस होता था एक्स्ट्रा, यदि उन्होंने वर्क किया तो उसके अलावा जो सैलरी उनको मिलती थी, उनको यदि पहले ही डिसाइड कर लिया जाए Partnership Deed में, यदि हम उसको मेंशन कर दें, डिस्क्लोज कर दें, तो हमें क्या हो जाएगा, इसकी क्लियरिटी हो जाएगी और कोई भी डिस्प्यूट उत्पन्न नहीं होगी। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट इम्पोर्टेंस की, और नेक्स्ट इम्पोर्टेंस है no dispute regarding interest on capital, interest on drawing और इंटरेस्ट ऑन लोन। मतलब कैपिटल पे कितना इंटरेस्ट मिलेगा, ड्राइंग पे कितना इंटरेस्ट होगा और लोन पर कितना इंटरेस्ट होगा। इन चीज़ों को, इन इंटरेस्ट की जो रेट है, इंटरेस्ट की जो रेट है, उनको यदि हमने क्या कर दिया, Partnership Deed में यदि डिस्क्लोज कर दिया, मेंशन कर दिया, तो हमें आगे कोई भी डिस्प्यूट्स उत्पन्न नहीं होगा इनके रिगार्डिंग। ठीक है फ्रेंड्स, आज हमने जाना Partnership Deed क्या होती है, उसमें कौन-कौन से कंटेंट्स लिखे जाते हैं और उसकी क्या इम्पोर्टेंस होती है। तो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम ये सभी बातें डिस्कस कर ली। यदि आपको, मुझे आशा है कि आप सभी के ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर में हम एक नया टॉपिक लेके आएंगे। तो बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।